नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Dharmendra और आज के lesson में हम the Hindu newspaper में प्रकाशित एक आर्टिकल का अध्ययन करेंगे जो कि हमारे UPSC mains GS third paper के लिए है और ये कृषि से जुड़ा हुआ मुद्दा है। तो इसमें हम देखेंगे कि किस प्रकार किसानों से जुड़े हुए वित्त और ऋण संबंधी समस्याएं और मुद्दे क्या हैं और उनके क्या प्रभाव होते हैं और इनका किस प्रकार हम समाधान देख सकते हैं। तो इससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जैसे कि UPSC prelims 2021 अभी नोटिफिकेशन आने वाला है, तो एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा समय अब नहीं बचा है। तो कई मतलब जो न्यू एस्पिरेंट है उन्होंने मुझे मैसेज किया है कि सर प्रीलिम्स का आप कुछ आइडिया बताइए कि आपने चार बार यूपीएससी प्री एग्ज़ाम दी है, निकाली है और आपका अनुभव भी अच्छा है, आपने तीन बार इंटरव्यू दिया है, तो आप प्लीज़ इनके बारे में वीडियो बनाइए। तो मेरा ये मानना है कि इनके वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देखना कि वहाँ पे मैंने प्रीलिम्स का जीएस फर्स्ट और सीसेट के पेपर की एक अच्छी स्ट्रेटजी बताई है, आप उसको एक बार देखना। और कोई समस्या आए तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कि हम प्रीलिम्स कैसे निकाला जाए, क्योंकि हम मैंने ये देखा है कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के सामने एक, एक चुनौती रहती है कि आ, किस प्रकार UPSC prelims exam को पास किया जाए। और साथ ही साथ मेंस के लिए भी मैं अच्छे lesson तैयार कर रहा हूँ, डेली बेसिस पर तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे चार बार मेंस लिखने का अनुभव है, जिसमें से मुझे तीन बार सफलता मिली है, तीन बार इंटरव्यू फेस करने का मौका मिला है। तो आप लगातार इस चैनल पर बने रहना और ऐसे lesson जो मैं डेली लेकर आता हूँ उनको आप देखते रहना। तो आज का lesson बहुत ही रोचक होने वाला है, इसमें प्रीलिम्स के भी काफ़ी ज़्यादा फैक्ट हैं और मेंस के हिसाब से तो बहुत अच्छा होने वाला है। किस प्रकार डायग्राम हमें करना है, मैपिंग करनी है और किस प्रकार इस lesson के अंत में मैं बताने वाला हूँ कि हमें आंसर राइटिंग करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lesson. तो आज के हिंदू में जो लेख प्रकाशित हुआ है उसकी जो हेडिंग है वो है कि in agri credit small farmer are still outside the fence. मतलब किस प्रकार जो किसान है क्रेडिट व्यवस्था से बाहर है, अधिकांश किसान जो सीमांत और लघु किसान है वो किस प्रकार जो एक संस्थागत वित्त व्यवस्था है उससे बाहर है। तो हम देखेंगे इनसे जुड़े हुए मुद्दे क्या हो सकते हैं। और यहाँ पर मैंने जितनी भी ये बातें लिखी है वो मैंने आर्टिकल से ही निकाली है, अपनी तरफ से ज़्यादा बताने की कोशिश नहीं की है, क्योंकि हमारा ये मकसद होना चाहिए कि डेली बेसिस पर हम न्यूज़पेपर से जो एग्जाम के हिसाब से काम की चीज़ें वो किस प्रकार निकाल सकते हैं। तो मेरी यही कोशिश होगी कि अपनी तरफ से ज़्यादा इसमें नहीं जोड़ूँ और जो आर्टिकल आप आर्टिकल पढ़ सक पढ़ते हो तो आप देखना उसमें मतलब किस प्रकार ये चीज़ें बताई गई है और उन चीज़ों को हम एग्जाम में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आप एक तरीका सीख सकते हो। कई स्टूडेंट्स का ये भी एक कमेंट बॉक्स में मैसेज रहता है कि सर हम नोट्स कैसे बनाएं, तो नोट्स बनाने का यही तरीका है। मैं डेली बेसिस पर यही कोशिश करता हूँ कि किस प्रकार जब न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ या कहीं जो भी ऑनलाइन साइट है जहाँ से पढ़ता हूँ तो किस प्रकार मैं अपने प्रीलिम्स और मेन्स के हिसाब से नोट्स बनाता हूँ। तो आप ये नोट्स मेकिंग भी इस lesson से आप सीख सकते हो। तो इसमें देखते हैं कि सबसे पहले जो आप ये डायग्राम बनाया गया है कि किसानों से जुड़ी वित्त व ऋण संबंधी मुद्दे व समस्याएं क्या है। तो इसमें समस्या ये है कि भारत के अंदर भारत में 80% लघु व सीमांत किसान है, यानी कई जगह ये डाटा 85% पे होता है, तो कोई बात नहीं कि 80 से 85% भारत में जो किसान है वो लघु व सीमांत किसान है। अब देखो, आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि लघु किसान कौन है या सीमांत किसान कौन है। तो जो सीमांत किसान है उन जिनके जोत का आकार एक हेक्टेयर से कम है, और लघु किसान है जिनका जोत का आकार दो हेक्टेयर से कम है, यानी एक से दो हेक्टेयर के मध्य जो जिनके पास जोत का आकार है वो है लघु यानी SMALL_FARMER। और जो बड़े फार्मर है जिनका जोत का आकार दो हेक्टेयर से ज़्यादा है। तो लगभग भारत में ये डाटा आता है कि 80 से 85% कौन है, लघु और सीमांत किसान है, और 85 से मतलब आगे जितने शेष बचे हैं कि 15% के लगभग है बड़े फार्मर। तो इन ऋण व्यवस्था में जो भी बताया गया है कि जो जो ज़्यादा फायदा मिलता है ना वो किन को मिलता है, बड़े किसानों को ज़्यादा फायदा मिलता है, या जो एग्री बिजनेस कंपनी है उनको ज़्यादा फायदा फायदा मिलता है। तो इस lesson में ज़्यादातर यही बातें हैं, उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो आगे है कि भारत में इन जो ऋण की समस्या आती है उनका प्रभाव क्या होता है कि कृषि विविधता को कहीं ना कहीं प्रभाव उसमें नुकसान होता है। हम जानते हैं कि किसानों की आय हमें दुगनी करनी है, लेकिन ऋण की जो आसान पहुंच होती है उसमें समस्या आती है, इसके कारण किसानों की आय भी हम दुगनी नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही साथ एक ये बताया गया है कि इसमें कृषि ऋण जो है, जो संस्थागत ऋण है, उसमें वृद्धि लगातार हो रही है, लेकिन उसकी जो गुणवत्ता है और जो प्रभाव स्पष्ट नजर आना चाहिए था वो नहीं नजर आ रहा है। कि हम देखते हैं कि आज भी हमारे जो लघु और सीमांत किसान हैं वो मतलब एक तरह से संस्थागत ऋण से बाहर हैं। इसके अलावा केंद्र सरकार का एक डाटा है कि जिसमें बताया गया है कि जो क्रेडिट लिमिट है यानी वो लगातार बढ़ा रहे हैं, सब्सिडी भी लगातार बढ़ रही है। जैसे इसमें एक डाटा आप नोट करना कि 2011-12 में लगभग 4.75 लाख करोड़ क्रेडिट लिमिट थी, जो कि लगभग 2020 में बढ़कर कितनी होने वाली है, 15 लाख करोड़ होने वाली है। साथ ही साथ इस साल हम सब्सिडी की गणना करें तो, तो ये है इक्कीस हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ सब्सिडी होने वाली है। तो मतलब कहने का मतलब है कि इतना मतलब ज़्यादा संसाधन आवंटन हो रहा है, लेकिन वो जा कहाँ रहा है, यही हमें नोटिस करनी है कि जो समस्या कहाँ है। समस्या है लीकेज की समस्या है, भ्रष्टाचार की समस्या है, या जो हितधारक है, वास्तविक हितधारक है, वहाँ तक मतलब जो ऋण पहुँचना चाहिए था वो नहीं पहुँच पा रहा है। तो सबसे बड़ी समस्या क्या है, लीकेज की समस्या है, यानी जो क्रियान्वयन की समस्या है, तो इनको हमें नोटिस करना है। यही आपको मेंस में ऐसी बातें लिखनी है कि जो यहाँ पर आज क्वेश्चन बनने वाला है वो मैंने इस lesson के एंड में बताया कि किस प्रकार का इस टॉपिक से क्वेश्चन आ सकता है और उसकी हमें फ्रेमिंग कैसे करनी है, वो फ्रेमिंग मैं आपको सिखाऊंगा ज़रूर। आप ये कर सकते हो कि वीडियो को पॉज करके एक बार आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करना कि आप उस क्वेश्चन में कैसा लिखते हो, और फिर मैं उसको आंसर का फॉर्मेट बताता हूँ, तो आप उसे तुलना करना और ये देखना आप अपने आंसर राइटिंग में धीरे धीरे रचनात्मक सुधार आएगा, ये मेरी गारंटी है। तो आप इस पर बने रहना। इसके अलावा पिछले दस वर्ष कृषि ऋण में लगभग पाँच सौ प्रतिशत की वृद्धि हुई है, मतलब ये फैक्ट है, डाटा है, लेकिन केवल बीस प्रतिशत लघु व सीमांत किसानों तक ही पहुंच पाई है। हम जानते हैं कि एटी, एटी फाइव परसेंट मतलब क्या है, लघु व सीमांत किसान है। तो जो ऋण की व्यवस्था इनमें से कितने तक पहुंच पा रही है, ट्वेंटी परसेंट तक पहुंच पा रही है। इसका मतलब एक हम आइडिया ये भी निकाल सकते हैं कि जो 85 मतलब किसान है, जो लघु सीमांत किसान है, उन तक ऋण की पहुंच है 20%, और बाकी के जैसे 15-20% जो बड़े किसान हैं उन तक ऋण की पहुंच है 80% के समथिंग, मतलब उनको ज़्यादा लाभ मिल रहा है इसका। इसके अलावा मतलब जिनको सब्सिडी की ज़रूरत ही नहीं है वो ज़्यादा इसका लाभ उठा रहे हैं। इसके अलावा हम देखते हैं जैसे कृषि उपकरण जो होते हैं कि हम जानते हैं कि जैसे ट्रैक्टर हो गया या कल्टीवेटर होते हैं या प्लाऊ जो होते हैं, मतलब कृषि में जितने भी उपकरण काम आते हैं उन पे भी मतलब ये देखा गया है कि जो किसान ये मतलब लोन लेते हैं कि मशीनों पर लोन ले रहे हैं तो वो भी बहुत महंगा पड़ता है उन पर। कि जैसे बताया गया है कि जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियां हैं उनकी ब्याज दर लगभग 18% से ऊपर होती है, तो कहीं ना कहीं इसमें भी एक सब्सिडी की समस्या रहती है। इसके अलावा एक डाटा आया है इसमें एग्रीकल्चर सेंसस 2015-16 एंड एक और डाटा है कि the situation assessment survey of agriculture household NSSO, मतलब जो एक ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन आ सकता है कि assess the situation assessment survey of agriculture household, ये मतलब सर्वे किसके द्वारा किया गया है, तो इसमें आ गया एनएसएसओ। और इसमें एक और फैक्ट प्रीलिम्स के हिसाब से काम आ सकता है कि जो एनएसएसओ है वो किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो इसमें ministry of statistics and programme implementation इसके अंडर में आता है। तो यहाँ से देखो मैंने बताया कि इस लेख में प्रीलिम्स के काम का हमारे बहुत अच्छा मैटर है और मेंस के हिसाब से भी काम का है, तो आप इन पर बने रहना कि मतलब किस प्रकार आप नोट्स को, आप अपने नोट्सों को प्रीलिम्स और मेंस के हिसाब से इंटीग्रेटेड रूप से बना सकते हो कि आप जो जहाँ भी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो या कोई ऑनलाइन साइट से आप अपने नोट्स बना रहे हो तो वहाँ पर प्रीलिम्स और मेंस को दोनों को एक साथ इंटीग्रेटेड रूप में पढ़ना है, अलग अलग वे में नहीं पढ़ना है। और यही सफलता का मतलब ज़्यादा चांसेज उन एस्पिरेंट या स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा सफलता के चांसेज है जो कि अपनी पढ़ाई को इंटीग्रेटेड वे में पढ़ते हैं कि प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू को एक साथ पढ़ते हैं। ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स के समय में प्रीलिम्स पढ़ रहे हैं, मेंस के समय केवल मेंस पढ़ रहे हैं या इंटरव्यू इंटरव्यू की तैयारी बाद में करते हैं। तो मेरी तैयारी का यही रहा कि मैंने हमेशा इंटीग्रेटेड रूप में पढ़ा है कि अभी जैसे अभी से ये नहीं करते हैं कि केवल प्रीलिम्स के फैक्ट तैयार करें, ऐसा नहीं होता। आप जो भी न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो कि अपने मेंस का जो काम का मैटर है वो वहाँ से निकालो, प्रीलिम्स के काम का है तो वो भी ऐड कर लो, इस हिसाब से पढ़ाई होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एनएसएसओ कौन से मंत्रालय में है, ये मतलब जो असेसमेंट सर्वे एग्रीकल्चर का वो कौन करता है, इस हिसाब से यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि अच्छा इस सर्वे में क्या बताया गया कि अधिकांश जो संस्थागत ऋण है वो कहाँ जा रहा है, बड़े किसानों और एग्री बिजनेस कंपनियों तक जा रहा है। कि मतलब सरकार ने व्यवस्था तो कर रखी है, आरबीआई ने ऐसे मानक तो बना रखे हैं, आप जानते हो आरबीआई ने पीएसएल मानक बना रखे हैं कि जितने भी बैंक है उनको मतलब ये नियमित रूप से या कानूनी रूप से बाध्य बना रखा है कि आपको जितना भी लोन होता है उनका फोर्टी परसेंट आपको प्राइम सेक्टर लेंडिंग करना है, मतलब जो प्राथमिक समूह है उनको देना, जैसे उसमें एग्रीकल्चर आता है या एमएसएमई आते हैं या एजुकेशन लोन होता है। लेकिन फिर भी इनके बहाने कंपनियां या बैंक्स क्या करते हैं, इनके लूप होल का फ़ायदा उठा के वास्तव में जो टारगेट समूह होता है उन तक इन ऋण को नहीं पहुंचाते हैं, जबकि इनको अलग तरीके से गलत तरीके से इनको पेश करते हैं। तो यहाँ से ये मुद्दे भी आप लिख सकते हो। इसके अलावा हम देखते हैं कि आरबीआई की एक internal working group review report आई थी 2019 में, उसमें बताया गया है कि किसान क्रेडिट जो कि चार से सात प्रतिशत ब्याज के ऋण पर दिया जाता है में काफ़ी अनियमितताएं, भ्रष्टाचार और दूसरे क्षेत्रों में इसके ट्रांसफर की समस्या आई थी। मतलब इसमें भी यही बात है कि वास्तविक जो हितधारक है उन तक जो सब्सिडी है और ऋण है वो नहीं पहुंच पा रहा है, जबकि इसका गलत वे में इस्तेमाल हो रहा है। देखो साथ ही साथ मेरा ये मानना कि आप अपने आंसर राइटिंग में कभी कभी केस स्टडी भी लिखना है। जैसे इस टॉपिक में आज वाले में एक केस स्टडी फाइंडिंग की है कि उस केस स्टडी में बताया गया है कि 2017 की एक रिपोर्ट थी जिसमें बताया गया है कि महाराष्ट्र में जितना भी लोन आवंटन किया गया था किसके द्वारा, नाबार्ड के द्वारा, उसका तिरपन प्रतिशत आवंटन मुंबई के शहरी और अर्ध क्षेत्रीय क्षेत्रों के आसपास के क्षेत्रों को आवंटित किया गया था। इसका मतलब वहाँ पे एग्रीकल्चर नहीं हो रहा था, बल्कि जो एग्री बेस्ड जो कंपनी है ना उनको ये ऋण आवंटन किया गया। तो सबसे बड़ी समस्या यही निकल के आ रही है कि ये जो ऋण और सब्सिडी होती है ना किसानों को नहीं मिल रहा है, ये किसको मिल रहा है, एग्री बेस्ड कंपनियां, जो एग्री बिजनेस बेस्ड कंपनियां होती है ना उनको, या मतलब बड़े किसानों को मिल रहा है। अब देखो कृषि बिजनेस संबंधी कंपनियां कौन सी होती है, जो कि बीज का निर्माण करती है, जो कि फर्टिलाइजर बनाती है या जो उपकरण बनाती है। तो इसका मतलब जिनका लाभ किसानों को मिलना चाहिए था, इनका लाभ किन को मिल रहा है, इन कंपनियों को मिल रहा है। और जैसे हाल ही में जैसे आप जानते हो कि किसान आंदोलन कर रहे हैं, तो काफ़ी लोगों का ये मानना है कि किसान मतलब सही नहीं कर रहे हैं, ये नहीं कर रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि जो तीन बिल पारित किए गए हैं उसमें हम यदि आलोचना करनी चाहिए, यदि यदि सकारात्मक आलोचना करनी चाहिए तो उसमें ये मुद्दा एड्रेस नहीं किया गया है कि किस प्रकार जो संस्थागत ऋण व्यवस्था में रिफॉर्म आने चाहिए थे उनकी बात नहीं की गई है। हालांकि ऋण समय मतलब हालांकि जो तीन बिल है वो समय के हिसाब से मांग है, होने भी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इनका जो फ़ायदा है ना वो किसानों को नहीं मिलके फिर अदर सेक्टर को मिलेगा, तो वहाँ पर ये जो मुद्दे हैं ना उनको एड्रेस किया जाना चाहिए था। तो आप मेंस के एग्जाम में जब भी आप आलोचना करो ना तो सकारात्मक आलोचना करना कि हाँ इसमें जो समस्या है उनको हमें एड्रेस करना है कि भाई बिल तो ठीक है, सरकार जो भी ला रही है मतलब काफ़ी वाइड कंसेशन और काफ़ी थिंकिंग के बाद में बिल लाती है, तो बिल की हमें आलोचना नहीं करनी है। हमें आलोचना जब आप लिखो ना तो सकारात्मक आलोचना के रूप में ये कर सकते हो कि भाई ये जो हाल ही में जो बिल लाए गए हैं उसमें एक मुद्दा ये हो सकता था कि किसानों की जो सबसे बड़ा मुद्दा है कि ऋण ऋण और सब्सिडी है ना वास्तविक किसानों तक पहुंचनी चाहिए थी, उसका मुद्दा इन्होंने क्या है थोड़ा सा इग्नोर किया है। <clears throat> सॉरी। तो ऐसे मुद्दे आप बताते रहना। हमें सरकार की आलोचना नहीं करनी, ये ध्यान रखना। अपनी मेंस के आंसर राइटिंग में बिल्कुल आपकी जो अप्रोच होनी चाहिए ना एक ब्यूरोक्रेट की तरह होनी चाहिए कि आप ना सकारात्मक आलोचना करते हो, यानी आपको जो खामियां नजर आती है ना उनके बारे में थोड़ी सी आप पॉजिटिव स्टेट लिख कर बताते हो कि ऐसा भी होता ना तो और बढ़िया रहता। वैसे हमें लिखना है, सीधी आलोचना नहीं करनी है। जैसे कि हम देखते हैं द हिंदू या कोई भी अन्य न्यूज़पेपर उसमें डायरेक्टली सरकार की आलोचना होती है, वैसा हमें नहीं करना है। इसके अलावा जैसे इसके प्रभाव क्या हो सकते हैं, तो प्रभाव हम जानते हैं कि यदि ऋण व्यवस्था सही नहीं होती तो उससे क्या होती है कि मतलब संसाधनों का दुरुपयोग होता है या वित्तीय अनियमितता आती है। कहीं ना कहीं हमारी जो कृषि जीडीपी है, जीएनपी है, उसमें गिरावट आती है, निर्यात निर्यात में गिरावट आती है, जिसके कारण जो हमारा चालू खाता घाटा है उसके साथ भी समस्या जुड़ती है। इसके अलावा जो हमारी फूड सप्लाई सप्लाई चेन है उसमें कहीं ना कहीं बाधा आती है। इसके कारण क्या होता है, खाद्य मुद्रास्फीति में भी मतलब एक तरह से बढ़ोतरी होगी, महंगाई बढ़ेगी। तो इन समस्या को एड्रेस किया जाना चाहिए था। मतलब प्रभाव क्या होना चाहिए कि जब समस्याएं एक है ना तो उसके अनेक प्रभाव हो सकते हैं। इसके अलावा असमानता की काई गहरी होती है। हम जानते हैं कि इसमें भी एक देखा गया है कि जो वित्त का आवंटन किया गया है तो कई राज्यों में उनमें देख, देखा गया है कि ज़्यादा किया गया है। यानी जैसे हम देखते हैं पंजाब में ज़्यादातर मतलब जो फर्टिलाइज़र यूज में लेते हैं तो वहाँ पे उनको सब्सिडी का उन उन लोगों को ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है। जबकि हम देखते हैं कि बिहार या राजस्थान में फर्टिलाइज़र कम उपयोग में लेते हैं तो वहाँ उसका फ़ायदा नहीं मिल पाता। तो एक असमानता की खाई भी बैठती है, यानी एक क्षेत्रीय असमानता भी आती है। इसके अलावा किसानों की आय में रुकावट आती है, जिसकी वजह से गरीबी, बेरोजगारी आदि समस्या होती है। यहाँ पे हम लैंगिक असमानताओं को मुद्दों को बता सकते हैं कि किसानों से मतलब कृषि से जुड़ी हुई महिलाओं के मुद्दे हम जोड़ सकते हैं। तो इस प्रकार मतलब डायग्राम बना के आप इनके प्रभाव को बता सकते हो। लास्ट में फिर इस, इसी लेख में बताया गया कि समाधान क्या हो सकते हैं कि यार समस्याएं मतलब काफ़ी है, थोड़ा सा इसमें पॉजिटिव स्टेप लेके हम जो किसानों की ऋण व्यवस्था है और सब्सिडी है उनको सही कर सकते हैं। जैसे क्या कर सकते हैं, तो इस लेख में बताया गया है कि किस प्रकार हम कृषि ऋण व्यवस्था में सुधार करें और इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि कोई नया मतलब बिल आ सकता है या जो एग्जिस्टिंग बिल है उनमें ही हम कुछ ना कुछ ऐसे सुधार करें। इसके अलावा लघु सीमांत किसानों को हम डीबीटी से जोड़ सकते हैं, जैसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है ना, कि डायरेक्ट उनके खातों में ट्रांसफर किया जा रहा है। आजकल जैसे हो भी रहा है कि प्रधानमंत्री जो किसान मानधन स्कीम है या अन्य जो स्कीम है, यहाँ पे मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को कोई भी ऐसी स्कीम याद हो जिनके माध्यम से, या प्रधानमंत्री किसान निधि स्कीम है, हाँ सॉरी किसान निधि स्कीम है, उनके बारे में आप यहाँ पे बता सकते हो। इसके अलावा संस्थागत ऋण है, तो संस्थागत ऋण को कैसे करना चाहिए कि सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से या किसान जो उत्पादक संगठन है उनको भी हम डीबीटी से जोड़ सकते हैं। इसके अलावा कस्टम हायर स्कीम होती है। कस्टम हायर स्कीम्स के तहत ये हो सकता है कि आप जानते हो कि मतलब किसान मतलब सभी मशीनों को तो खरीद नहीं पाता, उनकी परचेसिंग पावर उतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन ये हो सकता है कि एक गांव में या कोई सहकारी समिति है उनके माध्यम से क्या होता है कि वहाँ पे ऐसे यंत्र सरकार यंत्र खरीदने पर सब्सिडी दे सकती है, तो वो यंत्र फिर किसान किराए पर ले सकते हैं। तो कस्टम हायर स्कीम एक अच्छी स्कीम हो सकती है। जैसे कि हम जानते हैं कि पंजाब हरियाणा में जहाँ पर पराली जलाई जाती है वहाँ पे ऐसे मतलब प्रयोग किए गए थे कि जो हैप्पी सीडर मशीन है ना उस पर सरकार ने क्या किया था, कस्टम हायर मतलब किए थे, काफ़ी स्टार्टअप बने थे, उनको सब्सिडी दी गई थी। तो ऐसे आप बता सकते हो। इसके अलावा हम जानते हैं कि जो भी सब्सिडी होती है उसमें पारदर्शिता कैसे ला सकते हैं, उन तो उन मुद्दों को सुलझाना चाहिए। इसके अलावा तकनीकी समाधान हो सकते हैं कि हम जानते हैं कि आज किसानों के पास मोबाइल है तो उनके पास सूचना का प्रवाह अच्छा होना चाहिए, उनके मोबाइल पर मैसेज आना चाहिए कि आपके खाते में मतलब सब्सिडी डाल दी गई है या आपको मतलब ये लोन आवंटन किया गया है, तो उनको पता रहे कि ताकि भ्रष्टाचार नहीं हो उसमें। इसके अलावा ऋण ऋण सब्सिडी में पारदर्शिता होनी चाहिए।
इसके अलावा ये भी होना चाहिए कि मतलब कौन हितधारक खेती कर रहा है या नहीं कर रहा है, ऐसे फर्जी डॉक्यूमेंट लगा के वो बता रहा है कि मैं किसान हूँ और फिर लोन लोन उठा रहा है, तो उनका भी क्या होना चाहिए, उनकी जियो टैगिंग होनी चाहिए और सैटेलाइट इमेजरी रिपोर्ट भी आनी चाहिए। जियो टैगिंग में ये कर सकते हैं, जियो टैगिंग में कि जैसे कोई स्कीम है कि प्रधानमंत्री फार्म पॉन्ड स्कीम है कि किसानों को क्या करना है, फार्म पॉन्ड बनवाना है, तो सरकार इस पर क्या करती है, लगभग सिक्सटी सेवेंटी परसेंट सब्सिडी देती है, यानी नब्बे हज़ार रुपये तक इस पर सब्सिडी देती है फार्म पॉन्ड पर। लेकिन फार्म पॉन्ड के नाम पर जो हितधारक है ही नहीं, वास्तव में हितधारक नहीं है, वो भी फार्म पॉन्ड के नाम से स्कीम का फ़ायदा ले रहे हैं और पैसा उठा रहे हैं। तो इसमें ये होना चाहिए कि जैसे फार्म पॉन्ड मेरे खेत में बन रहा है तो मेरे खेत में जब बनेगा तो इसकी जियो टैगिंग होगी, भाई ये इसी जगह पर फार्म पॉन्ड बन रहा है, परिसंपत्ति का क्रिएशन हो रहा है। तो इसके हिसाब से हम मतलब किस प्रकार तकनीकी को जोड़कर इन समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं, आप ये बता सकते हो, एग्जाम्पल सहित बता सकते हो या कोई केस स्टडी हो तो वो बता सकते हो। इसके अलावा किसान क्रेडिट कार्ड पर समय समय पर मतलब समाधान होना चाहिए, रिव्यू किया जाना चाहिए कि इनमें क्या लूप होल्स हैं, क्या समस्या इसमें सामने आ रही है। इसके अलावा भूमि रिकॉर्ड का डिजिटलीकरण होना चाहिए ताकि मतलब वास्तविक हितधारक का पता लगे कि इसके पास भूमि है कि नहीं। इसके अलावा लैंगिक असमानता यानी महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप है उनको मतलब थोड़ा सा ज़्यादा फाइनेंस मिलना चाहिए या उनको भी वरीयता मिलनी चाहिए। तो इस प्रकार इस लेख में अच्छे मतलब समाधान बताए गए हैं। इसके अलावा यदि ये मेंस में क्वेश्चन आते हैं तो आपको तो मतलब इन मुद्दों को तो बताना ही बताना है। आप ये जानते हो कि यार यदि इस क्वेश्चन को आप पैराग्राफ में फॉर्म में लिखोगे तो आप अपने जो आइडिया या आंसर की विविधता कितने ले जाओगे, चार पांच पॉइंट लिखोगे। जबकि आप देखो इसमें बुलेट फॉर्म में या पॉइंट फॉर्म में लिखोगे तो आप ज़्यादा विविधता बताओगे, हर उत, जितनी ज़्यादा विविधता बताओगे आंसर में नंबर उतने ही ज़्यादा आने वाले हैं। तो आपका आंसर एक रोचक भी लगेगा, बहुत सुंदर लगेगा और तार्किक लगेगा। तो आप देखोगे किस प्रकार डायग्राम, डाटा, केस स्टडी का एक आंसर में हम उपयोग में ले सकते हैं। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि इस, इस आंसर में आप कौन से मैपिंग कर सकते थे, ज्योग्राफी से रिलेटेड या पाई चार्ट का कौन सा इस्तेमाल कर सकते थे, वो भी आगे मैं बताने वाला हूँ। जैसे इसमें जोड़ने वाले हम ये मतलब पाई चार्ट आ सकता था कि किसान क्रेडिट का, ये इकोनॉमिक सर्वे का है, जिसमें आप ये बता सकते हो। अच्छा, यहाँ से प्रीलिम्स में भी एक बार क्वेश्चन आया है कि मतलब किसानों को जो टोटल ऋण मिलता है या मतलब संस्थागत ऋण मिलता है उसमें किन बैंक की भूमिका ज़्यादा है, तो वो घटते से बढ़ते क्रम में आया था कि सबसे ज़्यादा बड़ी भूमिका किसकी होती है। देखो 79% यानी 80% तक जो शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक है, जैसे एसबीआई बैंक है या जो वाणिज्यिक बैंक है ना, उनकी ज़्यादा भूमिका है। फिर 15% है जो सहकारी जो बैंक होती है ना उनकी, और 5% है जो रूरल बैंक होती है उनकी, और 1% जो माइक्रो फाइनेंस की कंपनियां होती है उसमें। तो सबसे बड़ा कौन सी होगी, वाणिज्यिक बैंक होगी, जैसे S B I, P N B, bank of Baroda, ये होगी। फिर 2 नंबर पर जो सोसाइटीज होती है ना सहकारी बैंक, वो होगी। 3 नंबर पर मतलब रीजनल रूरल बैंक हो गई, और 4 नंबर पर क्या हो गया, माइक्रो फाइनेंस हो गया। तो आपका ये प्रीलिम्स का भी फैक्ट है और ये है ना आप मेंस के अंदर भी ऐसा आप पाई चार्ट बना सकते हो। तो आपका आंसर देखो कितना अच्छा लगेगा कि आपने जो फाइनेंस की समस्या बताई उसके साथ साथ आप ये डायग्राम भी बता रहे हो कि भारत में अभी फाइनेंस का ये चल रहा है, आप करंट डाटा दे रहे हो।
इसके अलावा ऐसे डाटा जैसे अभी इकोनॉमिक सर्वे आने वाला है, एक तारीख को बजट आने वाला है और बजट के साथ में इकोनॉमिक सर्वे भी आएगा, तो इकोनॉमिक सर्वे में नए डाटा आएंगे, तो आप अपने डाटा को अपडेट भी कर लेना। और मैं बार बार बोलता हूँ कि आपको ना बजट और इकोनॉमिक सर्वे ओरिजिनल वाला पढ़ना है, उसमें से बहुत सारे डायग्राम आपको मिलेंगे, पाई चार्ट मिलेंगे, फ्लो चार्ट मिलेंगे या दंडारेख मिलेंगे और मैपिंग भी मिल सकती है, तो वो आप आपको अपने नोट्स में ऐड करना है, तो इसको देख सकते हो। इसके अलावा इसमें मैपिंग करनी हो तो हम ये बता सकते हैं कि भाई एक इंडिया का मैप बना के इसमें हम जो अभी लघु सीमांत किसानों की बात करते हैं ना, जोत के आकार के आधार पर या बड़े किसान, तो उनको बता सकते हैं। देखो इस मैप में ये दिखाया गया कि लेस देन एक हेक्टेयर जो लघु और सीमांत किसान है उनका मतलब अच्छे से बताया गया इसमें, आराम से आप बता सकते हो। देखो आराम से इस मैप को पॉज करके देखना कि ये एक हेक्टेयर से कम वाला डायग्राम है और यहाँ पे एक से दो हेक्टेयर के मतलब जो लघु किसान है, ये स्मॉल किसान और small_farmers और यहाँ पे सीमांत वाले मतलब किसान होंगे, और दो हेक्टेयर से मतलब ज़्यादा का है, जैसे राजस्थान का एरिया काफ़ी बड़ा है, जनसंख्या कम है, तो उसके हिसाब से यहाँ पर ज़्यादा है, पंजाब, हरियाणा और यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में दिया गया है। तो ऐसे डायग्राम भी बना सकते हो। मेंस में एक डायग्राम बनाना, एक डायग्राम में ये सब चीज़ें आप लिखना, बहुत ईजी होता है इसको डायग्राम को बनाना। कि जैसे बनाते हैं यहाँ पे शॉर्ट एक डायग्राम क्रिएट करते हैं, कैसे बनाते हैं कि मैं यहाँ पे छोटा लिख रहा हूँ, जैसे मैं कभी कभी ऐसे बनाता हूँ डायग्राम वैसे, तो इसमें दिखाऊंगा कि एक हेक्टेयर वाले कहाँ है, तो मैं इसमें जैसे अलग अलग कलर से हम इसको ऐड कर सकते हैं कि एक हेक्टेयर का लगभग इस एरिया में एक हेक्टेयर को दिखा रहा हूँ, और फिर जैसे फिर जो बड़े वाले हैं जैसे मतलब किसान उनको इस एरिया में दिखा सकते हैं या नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से मतलब डायग्राम की प्रैक्टिस जरूर करना। और फिर जैसे हम देखते हैं कि बीच वाला जो एरिया यहाँ पे ये एक से दो हेक्टेयर वाला है, तो आप अलग अलग शेडिंग कर सकते हो या अलग अलग मतलब इनको नंबर नंबरिंग दे सकते हो कि एक नंबर ये हो गया, दो नंबर ये हो गया, तीन नंबर यहाँ पे हो गया, तो इनको नाम लिख सकते हो कि एक नंबर में कौन सा है, दो नंबर में कौन सा है। तो आप मैपिंग जरूर करना यार, मैपिंग से मतलब आपके मार्क्स पक्का मतलब प्लस वन तो होने वाला है, आपका वैल्यूडेशन पक्का होने वाला है। ये मेरा अनुभव भी है। जैसे जी एस थ्री में मेरे एक बार एक सौ पाँच नंबर तक आए हैं, बाकी एवरेज रहता है। देखो आप जी एस थ्री में स्कोर जब देखोगे ना तो लगभग हिंदी मीडियम में तो नाइन्टी एटी के आसपास रहता है, लेकिन यदि हंड्रेड प्लस आपका जा रहा है ना तो आपका बहुत शानदार है। और मेरे हिंदी मीडियम में आए एक सौ पाँच, दो हज़ार सोलह में आए, तो दो हज़ार सत्रह में तो सबके अच्छे आए थे। दो हज़ार सत्रह में क्या हुआ था, पेपर में तो पेपर थर्ड में मार्किंग अच्छी हुई थी। तो UPSC हर साल क्या करता है, पेपर वन टू थ्री फोर या ऐसे में क्या मार्किंग वो अपना पैटर्न चेंज करता रहता है, तो उस हिसाब से ज़्यादा मार्क्स भी आते रहते हैं। तो आज के जो क्वेश्चन है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। जैसे इस साल UPSC में 2020 में कौन सा क्वेश्चन आया था कि भारत में कृषि उत्पादों के परिवहन और विपणन में मुख्य बाधाएं क्या हैं।
और इसका मैं मॉडल आंसर अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर जो मेंस के आंसर राइटिंग सेक्शन है उसमें देखना, जीएस थर्ड में मैंने इसका एक अच्छा मॉडल आंसर बना दिया ऑलरेडी, तो आप उसको वहाँ से देख लेना। और इसी बेस पर हमें ये तैयार करना है कि जो आज का आर्टिकल पढ़ा था हमने, ठीक है, तो आज के आर्टिकल से हम कैसे क्वेश्चन बना सकते हैं और कैसे आंसर राइटिंग कर सकते हैं। तो क्वेश्चन बनाया है कि भारत में कृषि वित्त व ऋण संबंधी समस्याएं क्या है, उसके प्रभाव क्या है, उसके समाधान क्या है, चर्चा कीजिए। आप यदि ये लेसन सही ढंग से आप वॉच करते हो तो इस क्वेश्चन को लिखने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। बस इसका मैं यहाँ पर सामान्य एक फॉर्मेट बता देता हूँ कि आपको लिखना क्या है। सबसे पहले लिखना है कि इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है। तो इंट्रोडक्शन में आपके पास कोई डाटा हो, कैसे मतलब इंडेक्स हो, तो आप इंडेक्स डाटा आदि से इसको शुरू कर सकते हो कि भारत के अंदर जो किसानों की वित्त की समस्या का या कोई वित्त का डाटा हो, आरबीआई की कोई इंडेक्स हो। अभी इसमें कई बताए थे मैंने, एनएसएसओ का बताया था, उनको आप वहाँ से शुरू कर सकते हो। तो इंट्रोडक्शन क्या होना चाहिए, बहुत ही शॉर्ट में होना चाहिए, दो तीन लाइन में से ज़्यादा नहीं करना है, पैराग्राफ नहीं लिखना है, बड़ा नहीं लिखना है। आप है ना अपने डाटा से शुरू करना या कोई रिपोर्ट आए इंडेक्स से शुरू करना। फिर बॉडी पार्ट आता है कि बॉडी पार्ट में किसानों से, किसानों की वित्त से जुड़ी समस्याएं क्या है। बॉडी पार्ट को आप है ना तीन भागों में बांट लेना, ठीक है, कि तीन, तीन चीज़ों पे आपको लिखना है। एक आपको लिखना है कि समस्याएं क्या है या मुद्दे क्या है, मतलब इसमें मुद्दे क्या हो सकते हैं। तो मुद्दों पे हम बात कर चुके हैं, कौन-कौन से अलग-अलग इसमें आर्टिकल्स में मुद्दे बताएं। इसमें आप अपना वैल्यूएट कर लेना कि और कौन से मुद्दे हो सकते हैं। फिर इसको बताना है कि इनके मुद्दों से क्या प्रभाव पड़ता है, प्रभाव के बारे में हम अलग-अलग आप बात कर चुके हो। और फिर आपको बताना है कि समाधान क्या हो सकता है। मतलब जब ऐसा क्वेश्चन आए तो ये तो आर्टिकल की बात की थी, लेकिन क्वेश्चन आए तो उसमें अपने इनपुट जरूर डालना कि आपको क्या लगता है इस क्वेश्चन में क्या कर सकते हो। और लास्ट में आपको फिर क्या करना है, एक अच्छा सा निष्कर्ष जरूर लिखना है। निष्कर्ष में आपको क्या करना है, बिल्कुल एकदम पॉजिटिव वे में लिखना है। पॉजिटिव वे में ये बताना है कि हमें इन समस्याओं को ऐसे ऐसे एड्रेस करना है। और मतलब थोड़ा सा इसमें भी आप थोड़ा सा चेतावनी भरे लहजे में लिख सकते हो कि यदि हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तो जो हमारा सपना है कि 2022 में हमें क्या करना है, किसानों की आय दुगनी करनी है, वो नहीं कर पाएंगे। जो हमारे जो एस डी लक्ष्य को टारगेट है, गरीबी, असमानता, मतलब इनको क-, सुधारना है, रोजगार बढ़ाना है, तो वो हम नहीं कर पाएंगे। और क्या करना है कि 2025 तक हमारी जो इकोनॉमी क्या है, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी होने वाली है ना, 5 डॉलर ट्रिलियन इकोनॉमी, तो उसमें कृषि का भी काफ़ी योगदान है, तो वो कैसे अचीव कर पाएंगे। तो आप ऐसा बता सकते हो, अपना निष्कर्ष पॉजिटिव वे में बताना है आपको। बहुत अच्छे डाटा और अच्छे मतलब, जैसे इंडेक्स हो गया, एसडीजी हो गया, इनका प्रयोग करते हुए। तो ये आज का लेसन था। पसंद आए तो यार इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। Thank you.